मुस्ट वॉंटेड अंडर्वर्ड डॉन दाओद इब्राहिम का इस खंधर से बहुत पुराना राता है इस तीन मंजिला खंधर की दिवारों से दाओद और उसके परिवार का पुराना कनेक्शन है इस खंधर से मुंबई बम धमाके के मुझरिम दाओद का कुछ ऐसा रिष्टा है जिसे वो चाह कर भी भुला नहीं सकता महाराश्ट के कौंकर इलाके के रतनागिरी जिले का ये गाउं जौन दाओद इब्राहिम का पुष्टैनी गाउं है इस गाउं का नाम है मुमके मंबई से करीब 330 किलो मीटर दूर बसे गाउं मंबगे के इसी घर में 26 दिसंबर 1955 को दाओद का जन हुआ था गाउं के लोगों के मुताबिक बेहत गरीब परिवार में पैदा हुए दाओद का बच्पन इसी गाउं में मुफलिसी में बीता दाओद के पिता मुंबई पुलिस में हेड कॉंस्टेबल थे लहाजा पूरा परिवार गाउं से मुंबई शिफ्ट हो गया गाउं के लोगों के मुताबिक गाउं के इसी घर में दाओद के परिवार के कई सदस्यों की मौत हो चुकी है इस वज़ा से पूरा परिवार यहां से मुंबई चला गया गाउं में आज भी ये बंगला भूतिया बंगले के नाम से जाना जाता है गाउंवालों के मुताबिक दाओद और उसका पूरा परिवार रतनागिरी के इस पुष्टैनी बंगले को अशुप मानता है यही वज़ा है कि दाओद के मुंबई में रहने वाले रिष्टैदार भी कभी इस बंगले में चाकने नहीं आते साथ ही सरकारी दस्तावेजों में ये बंगला दाओद इबराहिम की मा अमीना कासकर के नाम है हुआ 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 है